आपके पास आ रही हूं इस सवाल को लेकर कि आज मंच पर एक सफ में बैठे हुए ताकत दिखाते हुए सारे नजर आए। कोशिश तो दिखी ताकत दिखाने की, ये मैसेज पहुंचा पाएंगे, कितना पहुंचेगा ये मैसेज? ईडी सीबीआई का दुरुपयोग, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का दुरुपयोग, विपक्षी नेताओं को जेल में डालने की साजिश, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, कितना मैसेज?
देखिए गरिमा, बिल्कुल आपकी बात सही है, बड़ी वाजिब बात है। और जहां तक इसका सवाल है, ये अच्छा प्रदर्शन था और बड़ी जरूरत थी, बहुत देर आए दुरुस्त आए। मैं ये कहूंगा कि देर इसलिए आए क्योंकि इन्होंने बहुत वक्त लगाया है यहां तक पहुंचने के लिए, जो कि और जल्दी होना चाहिए था और पहले होना चाहिए था। लेकिन ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है इस बात पे कि इसका मैसेज वहां तक कितना पहुंचेगा जहां इसको पहुंचने की जरूरत है, यानी कि आम जनता तक। उसके चांसेस इसलिए कम है और स्लो है क्योंकि इनके पास वो माध्यम नहीं है, यानी कि मीडिया, और मेन स्ट्रीम मीडिया सारा आइदर बिका हुआ है या डरा हुआ है narendra modi के लिए। तो वो सारा नैरेटिव जो है उसमें उस उस मीडिया में सिर्फ नैरेटिव आता है तो भारतीय जनता पार्टी का आता है, ये छोटी मोटी खबर में दिखाया जाएगा, उस तरीके से हाईलाइट नहीं किया जाएगा इसलिए। और सोशल मीडिया पे भी उनका काफी कंट्रोल है, तो कितना पहुंचता है ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आ, कितना पहुंचता है बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, लेकिन कहां तक पहुंच पाएगा ये बड़ा मुश्किल है और ये देखने वाली बात है।
हम्म
और कितना जो सोशल मीडिया पे इंडिपेंडेंट मीडिया जो है, जो ऑल्टरनेट मीडिया है, जहां पे विपक्ष की आवाज उठाई जाती है, वो कितनी दूर तक इसको पहुंचा पाएगा ये देखने वाली बात होगी। काम बहुत कठिन है, लेकिन अच्छी शुरुआत कही है और अंग्रेजी में कहावत है well begun is half done.
हम्म
और आगे आने वाला समय, क्योंकि सबसे क्रूशियल बात यह है जो आपने सवाल उठाया कि केजरीवाल का क्या होता है और केजरीवाल की पार्ट सरकार का वहां क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
नहीं, एक और सवाल शरद, आप कह रहे हैं मीडिया, चलिए मीडिया मीडिया को लेकर बहुत सारे अपने आप में धड़े हैं ही, अपनी अपनी अलग धाराएं हैं, लेकिन मैं तो एक और बात पूछना चाह रही थी कि INDIA गठबंधन की भी तो अपनी जिम्मेदारी है।
और इसमें कोई शक नहीं है कि अगर ये कुछ इस तरीके का कदम उठाते हैं, हाँ।
बिहार में सिर्फ फुटअव्वल, बिहार में जो congress की फेवरेबल सीटें थी, बेगूसराय नहीं मिला, पूर्णिया नहीं मिला, महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे अपने उम्मीदवार बगैर राय मशवरा के, सलाह मशवरा के सत्रह कैंडिडेट उद्धव ठाकरे ने घोषित कर दिए, वहां संजय निरुपम पूरी तरीके से मैं बंगाल का जिक्र करूंगी, महाराष्ट्र का जिक्र करूंगी, बिहार का जिक्र करूंगी, पंजाब अकेले लड़ ही रहे हैं, तो ये दे, देर आयद और दुरुस्त आयद में थे में से मैं ये पूछूं क्या कि दुरुस्त आए हैं कि नहीं?
नहीं, जिम्मेदारी कहां से? नहीं नहीं नहीं, पॉइंट बिल्कुल।
हम्म।
<laughs> बहुत बहुत सही सवाल आपने किया है और आपने छोड़ दिया इसमें एक और इंपॉर्टेंट स्टेट को, उत्तर प्रदेश को, जहाँ पे कि जो है सत्रह सीट डिक्लेयर करने में congress अभी तक अपने आप को सक्षम नहीं दिखला पाई है।
हाँ। किश्तों में चल रहा है।
तो ये प्रॉब्लम्स रही हैं INDIA गठबंधन की और किश्तों में चल और बड़ी बुरी हालत में चल रहा है।
हम्म। अमेठी रायबरेली। हाँ हाँ हाँ।
ऐसा लगता है, ऐसा लगता है कि वहाँ कोई निर्णय लेने वाला ही नहीं है और वो भूल चुके हैं कि चुनाव अभी आ गया सर पे।
हम्म।
ऐसी स्थिति मतलब सिर्फ ये दयनीय हालत है, यही कहेंगे। इससे जाहिर होता है कि INDIA गठबंधन को जिस तरह मुस्तैद होना चाहिए था, आज नहीं दो महीने पहले, वो आज तक नहीं हो पाया है। तो बहुत बहुत ही, और ये इन पे वो अप्लाई नहीं करता है slow and steady wins the race, because ये ये स्लो तो है, स्टेडी नहीं है, लेकिन इतने ज्यादा स्लो हैं कि इनको पता नहीं कब जागेंगे जब पानी सर के।
हाँ। लेकिन अब सबकी जान एक ही तोते में फंस गई है क्या Sharat Pradhan? ये अब सबकी जान क्योंकि एक तोते में फंसी हुई है ये कि भाई अब डू और डाई का मुकाबला है, अब कुछ और बेहतर होता हुआ दिखेगा।
बिल्कुल बिल्कुल फंस गई है। और सबसे ऊपर बात यह है कि कोई लेवल प्लेइंग फील्ड है नहीं।
हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल डू और डाई का नहीं। देखिए देखिए, और सबसे बड़ी समस्या यह है कि ना तो इनके साथ मीडिया है, ना इनके साथ इनके पास रिसोर्सेज हैं, वो जो बंद बंद कर दिए, फ्रीज कर दिए का अग्नि अकाउंट्स। और तीसरी बड़ी बात जो हम भूल जा रहे हैं कि ईवीएम्स की, की में जो सस्पेक्टेड मैनिपुलेशन की बात है, हैकिंग की बात नहीं कर रहा हूं मैं, उसका कुछ नहीं हो पाया क्योंकि इलेक्शन कमीशन बिल्कुल वन साइडेड तरीके से बिहेव करता रहा है और उन्होंने ऑपोजिशन को, INDIA alliance को 26 पार्टीज के रिक्वेस्ट पे आज तक टाइम नहीं दिया। अब क्या होगा?
नहीं, लेकिन Sharat Pradhan, मैं उस पर तो मैं उस पर एक काउंटर, उस पर तो सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंचे।
तो इसलिए इलेक्शन बिल्कुल वन साइडेड होने वाला है, वन साइडेड इलेक्शन।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा, चुनाव आयोग ने कहा कि आइए डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाइए। पहुंचा क्यों नहीं कोई भी पार्टी का नुमाइंदा कि जाते चुनाव आयोग में डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाते? It could be manipulated.
नहीं नहीं, उनको तो टाइम ही नहीं दिया है इस चीज के लिए, कहां वक्त दिया है? बिल्कुल नहीं दिया है, अपॉइंटमेंट भी नहीं दिया है। ना ना ना, बड़ा क्लियर कट बात है, उनको तो अपॉइंटमेंट तक नहीं दिया। जब ये इश्यू आया कि कैसे मैनिपुलेट आती है, करते हैं, ये पहले की बात है कि आइए, जब, जब ये बात की बात जब इन्होंने ये कहा और एस वाई कुरैशी जैसे लोगों ने कहा कि जो वीवीपैट के सब हंड्रेड परसेंट वीवीपैट कर दिया जाए और जो उसकी स्लिप होती है वो काउंट करी जाए, तो उसके ऊपर कोई जवाब नहीं आया।
आ रही हूँ।
और राजीव कुमार जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, उन्होंने, जो कि लगते हैं बहुत ज्यादा बायस्ड, उनका वन साइडेड उन्होंने कह दिया, माहौल बना दिया उस बात का जो तमाम डेमोन्स्ट्रेशंस हुए हैं ऑल्टरनेट मीडिया पे कि किस तरह से गड़बड़ हो सकती है, तो उसको तो लिए नहीं गया।
हम्म। लेकिन शरद, फिर फिर एक विनोद जी आप कुछ कह रहे थे, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक तो गया ना मामला।
तो इसलिए जहां आपके पास इलेक्टोरल बॉन्ड्स की गड़बड़ आप करेंगे, इलेक्टोरल बॉन्ड्स की आप गड़बड़ करेंगे,
हाँ।
आ, आती हूँ शरद विनोद जी।
सुप्रीम कोर्ट तक जो, जो मामला गया वो स्टेज पे गया है जब ये चीज सामने नहीं आई थी।
नहीं नहीं ईवीएम वाले में अक्सर एक कहा जाता है, है कि चुनाव आयोग ने बुलाया और कोई गया नहीं।
अच्छा हाँ। हम्म
उसमें विपक्ष ने एक शर्त रखी थी कि भाई जिस ईवीएम को करना है वो हमें दीजिए आप, तब हम उस पर करेंगे, क्योंकि ईवीएम तो आपके कब्जे में रहती है, ऐसे आप मशीन रख देंगे हम कुछ नहीं कर पाएंगे।
हम्म
तो वो चुनाव आयोग ने मशीन देने से मना कर दिया, कहा कि मशीन नहीं देंगे, हम मशीन रखेंगे, आप आइए, और तब कोई नहीं गया था। तो हमेशा आधी बात बताई जाती है कि चुनाव आयोग ने बुलाया और कोई नहीं गया।
हम्म।
बात भी सही है भाई, ईवीएम में छेड़छाड़ कैसे होगी? ईवीएम जब नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने तो इस मामले को चुनाव आयोग पर डाल रखा था, उसने कहा चुनाव आयोग जाने इस मामले को, तो इसलिए।
नहीं तो सुप्रीम कोर्ट भी तो पहुंचे थे विपक्ष। हाँ। हम्म हम्म
और सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की बार बार बात आप कर रही हैं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सारे इसमें जो है ए, होना चाहिए वीवीपैट फेजेस में।
हम्म
आज तक हुआ क्या सारे में फेजेस में? कहाँ हुआ? जो डिमांड है वो डिमांड, चलिए आप ईवीएम हैकिंग छोड़, डिमांड ये है ईवीएम को लेकर के कि सारे ईवीएम में वीवीपैट हो, वीवीपैट की पर्ची निकले, वो वोटर को मिले, और एक दूसरा डिब्बा हो जिसमें वो वीवीपैट की पर्ची डाल दे।
हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑर्डर आया, वो अभी तक फुलफिल नहीं हुआ और मुझे लगता है पांच परसेंट भी नहीं हुआ। खैर, लेकिन।